अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। This is Hussnain Muneeb और आज जो है वो हमारा अ, हमने फूड Microbiology स्टार्ट की हुई थी। तो फूड Microbiology के अंदर हमने पहला जो है वो यीस्ट के ऊपर लेक्चर रखा, देन मोल्ड्स को हमने कवर किया। तो अ, उसके बाद जो है वो कुछ आते हैं मोल्ड्स ऑफ इंडस्ट्रियल इंपॉर्टेंस, तो उसकी एक फाइल आती है, वो आप लोगों ने खुद से करनी है बिकॉज वो रट्टा है तो उसमें समझाने वाला ऐसा है नहीं। तो आई आस्क यू गाइस कि आप उसकी निमोनिक्स बना लो, but no one responded properly. तो आई होप कि अब आप उसको कर लोगे, कोलेबोरेशन के साथ मिलके जो है वो आप उसको अ, कोशिश करो कि आप उसको मैनेज करो, सही है। तो आज जो है उसके बाद जो है नेक्स्ट फाइल आती है वो bacteriology पे आती है कि bacteria से मतलब क्या जो सिनेरियोज आते हैं ना, ठीक है। तो bacteria, bacteriology जो है ना वो आपके आ, उसके अंदर आते हैं। अच्छा, bacteriology के अंदर जो है हमारे पास यानी कि bacteria से रिलेटेड हमें पढ़ना है। तो हमारे पास दो तरह से सेल्स होते हैं, ये bacteria से रिलेटेड नहीं है, वैसे बताता हूँ, eukaryotic सेल और prokaryotic सेल, दो टाइप्स ऑफ सेल्स होते हैं। आपने एफएसआई में पढ़े, नाइन्थ में पढ़े, टेंथ में पढ़े, ठीक है। तो ये वो पुरानी चीज़ें हैं। तो ये एक कंपैरिजन है जनरल, जल्दी जल्दी इसको कवर करेंगे। एनिमल, प्लांट, फंजाई, प्रोटोजोन और एल्जी के अंदर जो सेल्स होते हैं वो eukaryotic cells होते हैं। और bacteria और आर्ची एक ये क्लास है जिसके अंदर क्या आते हैं, prokaryotic सेल। आर्ची के अंदर एक्सट्रीम एनवायरनमेंट रेजिडेंट, ऐसे microorganism जो कि बहुत एक्सट्रीम एनवायरनमेंट में रहते हैं, या तो बहुत ठंड में रहते हैं या बहुत गर्माइश वाले, यानी कि अ, जैसे आप कह लो गर्म पानी के चश्मे होते हैं, उबलता पानी होता है वहाँ पे, वहां पे रहते हैं, उनका आप आर्किया कहते हैं, ठीक है। वो वाले और जो bacteria होते हैं ये मोस्टली क्या होते हैं, prokaryotic cells होते हैं और इनके अंदर जो है वो eukaryotic cells पाए जाते हैं। न्यूक्लियस की बात करेंगे तो Prokaryotes के अंदर न्यूक्लियस भी प्रेजेंट है, न्यूक्लियोलस भी प्रेजेंट होगा, क्रोमोसोम पेयर्ड एंड लीनियर होंगे और एक या एक से ज्यादा होंगे, ठीक है। और इनके अंदर डिवीजन होगी माइटोसिस की। माइटोसिस आपने पढ़ा हुआ है नाइन्थ क्लास के अंदर, वो प्रॉपर एक सेल डिवीजन होती है, एक दो तीन चार पाँच है, वो छह स्टेप में, छह सात स्टेप में जो वो आ, पूरा होता था। प्रो फेज है, मीजो फेज था, इस तरह करके हमारे पास छः पाँच छः फेज थे, वो माइटोसिस था, सही है। जबकि इसके अंदर ना तो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन होती है ना कोई न्यूक्लियोलस होता है। न्यूक्लियोलस क्या होता है, न्यूक्लियस के अंदर ना जो सेल का न्यूक्लियस होता है उसके अंदर एक डार्क स्पॉट होता है, डार्क कलर का एक न्यूक्लियस के अंदर न्यूक्लियस, जिस तरह आपकी आंख के अंदर एक डेल है, मतलब एक ब्लैकिश पोर्शन है, उसके अंदर एक और ब्लैक ब्लैक पोर्शन है। इसी तरह न्यूक्लियस होता है, उसका एक सेंट्रल पार्ट होता है न्यूक्लियस, और उसके अंदर एक और न्यूक्लियर जो है ना डार्क पार्ट होता है जिसको आप न्यूक्लियोलस कहते हो। ये इसमें प्रेजेंट है, इसमें एब्सेंट है, इसमें प्रेजेंट, इसमें एब्सेंट है। इसके अंदर पेयर्ड और लीनियर होगा क्रोमोसोम्स, और इसके अंदर सर्कुलर होगा, सिर्फ एक ही होगा, यानी कि क्रोमोसोम जो है वो ऐसे करके एक सर्कुलर होगा और सिंगल होगा उसके अंदर, ठीक है। और जो है काइंडली कैमरा ऑफ कर लें अपने, फिर शो होते हैं, फिर वीडियो रिकॉर्ड करें, फिर एडिट होती नहीं है, फिर यूट्यूब पे जाता है ऐसे ही लेक्चर।
तो इसके अंदर जो है पेयर और लीनियर वन और मोर सर्कुलर इधर होते हैं और वन होते हैं। सेल डिवीजन के अंदर चलेंगे तो माइटोसिस है इसके अंदर और इसके अंदर बाइनरी फिजन है। अच्छा ये सर्कुलर होता है वन। अब बाइनरी डिवीजन क्या होती है कि इस तरह आपके पास bacteria होता है, यहाँ से वो दो हिस्सों में कट जाता है, ये इधर चला जाता है, ये अलहदा हो जाता है, तो इसको कहते हैं बाइनरी डिवीजन। जबकि इसके अंदर माइटोसिस होती है जिसके अंदर एक सेल है, वो प्रॉपर उसके अंदर पहले क्रोमोसोम इधर डिवाइड होते हैं, इस तरह करके सेल होता है, उसके अंदर सारे क्रोमोसोम एक तरफ चले जाते हैं, आधे आधे, ठीक है, आधे एक तरफ चले जाते हैं, वो पूरा प्रोसेस होता है, क्लीवेज आती है एंड then ये पूरा एक दो सेल अलग अलग बनते हैं, डॉटर सेल, ठीक है। तो ये जो है वो आ, इनके अंदर डिफरेंस होता है। उसके बाद चलते हैं आगे, हमारे organelles हैं। इसके अंदर जो eukaryotic सेल है इसके अंदर सारी organelles मौजूद होती हैं, prokaryotic सेल के अंदर मोस्टली organelles जो है वो मिसिंग होती हैं। सेल वॉल जो है वो इसकी सेलुलोज की बनी होगी और काइटन सेलुलोज होगा या काइटन की बनी होगी, और ये प्लांट फंजाई और एल्जी के अंदर होगी, ठीक है। मतलब सेल वॉल किस किस में मौजूद होगी? प्लांट फंजाई और एल्जी में, यानी कि एनिमल्स के अंदर और प्रोटोजोन्स, प्रोटोजोन्स और एनिमल्स के अंदर सेल वॉल नहीं होगी, प्लांट फंजाई और एल्जी के अंदर सेल वॉल होगी। मेड ऑफ पेप्टाइडोग्लाइकन, जो prokaryotic सेल है इनकी जो सेल वॉल है वो पेप्टाइडोग्लाइकन की बनी होगी, जो कि कम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट है। कम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट से मुराद है कि वो स्टार्च और हमने पढ़े थे ना ओलिगोसेकेराइड, पॉलीसेकेराइड, तो उनमें से एक पेप्टाइडोग्लाइकन है जिसकी ये सेल वॉल बनी थी prokaryotic सेल से। prokaryotic सेल की सेल वॉल बनती है, प्रेजेंट इन ऑल Prokaryotes, और ये तमाम के तमाम Prokaryotes के अंदर मौजूद होगी। ये सिर्फ प्लांट फंजाई और एल्जी के अंदर मौजूद होगी। साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन की बात करेंगे तो इसके अंदर साइटोप्लाज्मिक मेम्ब्रेन कहते हैं सेल मेम्ब्रेन को, ठीक है। सेल वॉल के बाद आती है सेल मेम्ब्रेन, वो इसकी बनी होती है फॉस्फोलिपिड बाई लेयर, यानी दो लिप, बाई, लिपिड बाई लेयर का मतलब है दो लिपिड्स की लेयर होंगी, ठीक है, और उनके अंदर फॉस्फेट होगा, ठीक है। तो इस तरह करके फॉस्फेट बना होता है, दो लिपिड की लेयर और उसके अंदर फॉस्फेट विद स्टीरोल, स्टीरोल भी फैट्स को कहते हैं। और इसके अंदर इसकी पावर होती है एंडोसाइटोसिस और एक्सोसाइटोसिस की। एंडोसाइटोसिस बेसिकली क्या होता है कि मेम्ब्रेन क्या करती है, जब अ, उनके सामने कोई चीज आती है जिसमें ये बाहर से कोई पार्ट है और ये सेल है, तो मेम्ब्रेन इसको क्या करेगी, अपने इधर करके इन्विजिनेट करेगी, इसको ये अंदर चला जाएगा, ठीक है, और then इसका क्या बन जाएगा, वैक्यूल। इस तरह करके वैक्यूल अंदर बना लेगी, आगे डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज होंगे, इसको डाइजेस्ट करके देन इसको क्या करेगी, इसमें से जो रिक्वायर्ड होगा वो इस्तेमाल कर लेगी, जो वेस्ट मटेरियल होगा वो इस तरफ जाएगा और इस तरह करके प्रोजेक्शन बनेगी और ये क्या करेगा, बाहर निकल जाएगा। इट इज कॉल्ड एंडोसाइटोसिस। और ये, ये एंडोसाइटोसिस हुई है और ये क्या हुई है, एक्सोसाइटोसिस हुई है, और इसके अंदर कोई भी एंडोसाइटोसिस एक्सोसाइटोसिस वाला मैकेनिज्म नहीं होता, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रिया इसके अंदर है, लाइसोसोम है, गोल्जी अपरेटस है, एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम मौजूद है, वैक्यूल्स प्रेजेंट है, राइबोसोम, अच्छा ये सारी चीजें इसमें प्रेजेंट है, इनमें एब्सेंट है। जो prokaryotic सेल है, prokaryotic सेल सिंगल सेलुलर होते हैं, छोटे सेल्स होते हैं, इन सारों में ये organelles एब्सेंट है। इनके अंदर राइबोसोम एटी एस होता है, ये एस का मतलब होता है राइबोसोम का साइज, तो इसके अंदर बड़ा राइबोसोम है, इसके अंदर छोटा राइबोसोम है, ठीक है, इसके अंदर सेवेंटी एस होता है।
और लोकोमोटर, लोकोमोटर होता है कोई भी चीज जिसके थ्रू कोई चीज मोशन करती है। जैसे आप अगर स्विम कर रहे हो, अगर आप स्विम कर रहे हो तो आपकी टांगे और हाथे दोनों आपकी लोकोमोशन में हेल्प करते हैं, वो आपको मूव करने में मदद देते हैं। जब आप पैदल चल रहे हो तो आपकी टांगे जो है लोकोमोटर काम करते हैं, आपको चलने में मदद देती हैं। तो इनकी बॉडी के इर्द गिर्द जो फ्लैजेला या सीलिया होते हैं, जो Eukaryotes होते हैं, इनके इर्द गिर्द फ्लैजेला बने होते हैं जो, या सीलिया होते हैं जो कि इनकी मोशन करवाते हैं। Prokaryotic cells के अंदर फ्लैजेला बने होते हैं जो कि इनकी मोशन, इनको मोशन करने में हेल्प देते हैं। होप सो ये क्लियर होगा। फ्लैजेला जो है वो मैं यहाँ से दिखा भी देता हूँ आपको, ठीक है। जिस तरह बाल नहीं होते किसी भी चीज के इर्द गिर्द, इस तरह करके वो, अ, शो होता है। और वो ये देखो ये वाले, तो इस तरह ये आगे पीछे मूव करते हैं जिसकी वजह से ये आगे जाते हैं। जैसे इसके हाथ समझ लो तो ये हाथ वो मारता है जिसकी वजह से ये आगे या पीछे मूव करता है। ये सिंगल फ्लैजेला है, ये आगे पीछे इस तरह इस तरह मूव करेगा and then it can change the direction accordingly. ये आप, अ, माइक्रोबायोलॉजी के अंदर पढ़ चुके हो ये सारी चीजें, ठीक है। आगे चलेंगे, Prokaryotes have large surface, uh, to volume ratio. Prokaryotes के अंदर large surface to volume ratio, इसका मतलब ये है कि Prokaryotes के अंदर जो है, क्योंकि organelles बहुत कम है तो उसका जितना भी सेल है वो खाली पड़ा है, तो इसका मतलब ये है कि उसके अंदर सरफेस ज्यादा है, volume, uh, surface to volume ratio उसकी बहुत ज्यादा है। थोड़ी सी जगह घेरता है लेकिन सारी की सारी जगह क्या है, खाली पड़ी हुई है, ठीक है, सरफेस ज्यादा है उसकी, तो इसलिए वो क्या कहते हैं, अपने न्यूट्रिएंट्स को ज्यादा इजीली जो है वो can easily and rapidly reach any part of the cell interior. तो वो सेल के अंदर जो न्यूट्रिएंट्स बाहर से आ रहे हैं वो फॉरन से और बड़े इजीली जो है वो मूव ऑन कर सकते हैं। आगे आ जाते हैं सम फीचर्स ऑफ bacteria. उसके अंदर जो है हमारे पास सबसे पहले साइज ऑफ bacteria है। साइज ऑफ bacteria के अंदर जो है वो हमारे, हमारे पास बहुत सारे आते हैं, आ, जिनमें सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो मेडिकली इंपॉर्टेंट का उन्होंने बताया हुआ है कि जीरो पॉइंट, वैसे तो उनकी एक लंबी रेंज है, लेकिन जो मेडिकली इंपॉर्टेंट है वो 0.2 से लेके 1.5 माइक्रोमीटर तक, 0.2 माइक्रोमीटर से लेके 1.5 माइक्रोमीटर तक, इस माइक्रोमीटर को माइक्रोन भी कहते हैं, ठीक है, माइक्रोमीटर को माइक्रोन भी कहते हैं, इस रेंज तक के होते हैं इन डायामीटर में। और 3 से लेके फाइव, माइनस थ्री से माइनस फाइव माइक्रोमीटर, ये थ्री टू फाइव कर लो, ठीक है, माइक्रोमीटर इन लेंथ होंगे, माइक्रो थ्री टू फाइव जब माइक्रोमीटर इन लेंथ होते हैं, लंबाई और ये उसकी चौड़ाई आ गई। शेप्स के अंदर डिफरेंट टाइप ऑफ शेप्स होती हैं। कोकाए हैं, शेप्स की बेस पे इनकी जो है वो क्लासिफिकेशन भी की जाती है। कोकाए जो होता है, अ, वो उनके स्फेरिकल होते हैं, जैसे ये एक स्फीयर है ना, जैसे गेंद होती है, टेनिस बॉल होती है। बेसिलाई जो दे आर लाइक रॉड, ये आपके रॉड्स बने हुए हैं, जिस तरह छोटे छोटे जो है वो पट्टियां ऐसी होती हैं। और विब्रियो जो कॉमा शेप होते हैं, और स्पाइरिला जो है वो रिजिड स्पाइरल होते हैं। स्पाइरल कहते हैं जो, अ, ये इनकी होती है like kind of spring type जो होते हैं ना, इस तरह एक क्वेश्चन मार्क होता है स्पाइरल, ठीक है। इन्होंने तो बड़े थ्री डी स्टाइल बना दिए। ये देखो जिस तरह एक स्प्रिंग जब वो, ए, इस तरह एक ऐसे करके जैसा स्नेक चल रहा होता है ना थ्री डी, तो ये होते हैं इनके शेप। जबकि बेसिला जो है वो रॉड शेप होते हैं और जो कोकाए हैं वो गोल गोल होंगे। बैक्टीरियल ग्रुप्स, इसी तरह बैक्टीरियल ग्रुप्स और एक डिवीजन है स्पायरोचीट, इनकी फॉर्म होती है flexible spiral form. Spirochetes are basically a class of bacteria group जिनकी स्ट्रक्चरल जो है वो स्पायरल जैसी है, ठीक है। एक्टिनोमाइसीट्स हैं, इनकी ब्रांचिंग फिलामेंटियस bacteria. एक्टिनोमाइसीट्स है, इसके अंदर सारे के सारे ब्रांचिंग हो गए, फिलामेंटियस होते हैं। ब्रांचिंग फिलामेंटियस का मतलब है कि इनके पास ऊपर बहुत सारी ब्रांचेज, बहुत सारे फिलामेंट्स मौजूद होते हैं। फिलामेंट हमने ये फ्लैजिला जो आपने बात की, तो फिलामेंट भी वही चीज होती है जिसके थ्रू वो मोशन करते हैं, ठीक है। And then we have mycoplasma. Mycoplasma वो सेल है, smallest type of bacteria is mycoplasma. अगर आपसे वैसे पूछा जाए कि सबसे छोटा जो bacteria तो वो कौन सा है, माइकोप्लाज्मा। और वो इतना छोटा होता है कि उसके अंदर जो है वो cell wall भी मौजूद नहीं होती। ये फ्लेजेला को ही आप क्या कहते हो, फिलामेंट्स कहते हैं। अभी मैंने बताया आपको थोड़ी देर पहले, ठीक है। आगे इसकी अरेंजमेंट्स आती हैं। कोकाई है, कोकाई के अंदर हमारे पास अगर सिंगल होगा तो उसको कोकस कहोगे, दो हो जाएंगे तो कोकाई इन पेयर जिसको आप डिप्लोकोकस कहोगे, दो हो जाएंगे तो डिप्लोकोकस। अगर एक चेन बनाएंगे तो स्ट्रेप्टोकोकाई, और अगर चार का बना देंगे तो टेट्राड। अगर इस तरह बस गुच्छा जिस तरह अंगूर होते हैं इस तरह बनाएंगे तो स्टेफाइलोकोकाई, और अगर एक प्रॉपर आठ का बनाएंगे, ये चार का है, अगर आठ का बनाएंगे तो सारसीना, सारसीना आठ का ग्रुप। अगर वैसे गुच्छा बना रहे हैं तो आप स्टेफाइलोकोकाई कहोगे, इसको चेन वाले को स्ट्रेप्टोकोकाई कहोगे, टेट्राड चार कोकाई इन पेयर डिप्लोकोकस, और सिंगल होगा तो कोकस। बेसिलाई के अंदर कोकोबैसिलस सिंगल, ये कोकोबैसिलस जो है ये होता है जिसकी मतलब प्रॉपर रॉड शेप भी नहीं होती और प्रॉपर कोकाई स्फेरिकल भी नहीं होती, तो दरमियान में जो आता है दोनों का मिक्सचर, तो कोकोबैसिलस बेसिलाई होगा, प्रॉपर रॉड शेप होगा। अगर दो हो जाएंगे तो डिप्लोबैसिलाई, जिस तरह ये डिप्लोकोकस है ये डिप्लोबैसिलाई हो गया, और ये इसकी शेप होती है जिसके एक एंड लोअर एंड जुड़ा फिर अगला एंड, फिर अगला एंड जो रैंडमली सिर्फ कॉर्नर से अपने पॉइंट से जुड़े होते हैं उनको कहते हैं पैलिसेड्स। और अगर चेन बना लेंगे तो स्ट्रेप्टोबैसिलाई ये है, स्ट्रेप्टोकोकाई ये था चेन, स्ट्रेप्टोबैसिलाई होगा तो ये रॉड शेप वालों की चेन बन जाएगी। नेक्स्ट हमारा पार्ट है रिप्रोडक्शन का। Binary fission, bacteria have single-stranded DNA that replicate each copy attached to cell membrane of bacteria. Cell begin to pull apart and gets divided into identical cells, जिसको आप क्या कहते हो, बाइनरी फिशन भी कहते हो और लाइक बडिंग भी कह रहे होते हो। होता क्या है कि इस तरह आपके पास जो है वो एक bacteria है, सॉरी ये फर्ज करो रैंडम शो है, यहाँ पे क्या होगा, वो आपका डीएनए मौजूद है, ठीक है। क्या होगा, डीएनए का रेप्लिकेट करेगा, एक डीएनए ये चला गया, एक ये आ गया, ठीक है। ये जो दूसरे वाला है ना वो कहीं भी वॉल के करीब जाएगा इस तरह करके यहाँ पे, ठीक है, और ये वॉल यहाँ से क्या कर देगी, इनविजिलेट कर देगी, ठीक है। तो ये एक bacteria बन सकता है। ये भी है बाइनरी फिशन कहते हैं दो हिस्सों में बराबर का डिवाइड करना। तो यहाँ पे क्या होगा, यहाँ से दरमियान में दरार आ जाएगी, ये अलग सेल बन गया, ये अलग सेल बन गया, तो एक bacteria से आगे दो सेल्स बन गए, ठीक है। और एक बडिंग मेथड भी होता है, वो यीस्ट में हम कर चुके हैं, ठीक है, वो अलग ठीक टेक्निक थी। तो क्वेश्चन क्लियर हो गया जो पूछा गया।
आगे है हमारे पास, अ, इसकी आ गई, ये सिंपल है, सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए, वो रेप्लिकेट होगा, उसकी दो कॉपियां बनेंगी, हर दोनों कॉपीज एक एक एंड पे चले जाएंगे और देन दरमियान में दरार आके दोनों अलग अलग सेल बन जाएंगे, ठीक है। एनाटॉमी ऑफ bacterial cells के अंदर आउटर लेयर होती है, इसके अंदर दो कंपोनेंट होते हैं, cytoplasm and plasma membrane. Cytoplasm जो है वो साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन, cytoplasm के अंदर जो है वो साइटोप्लाज्मिक इंक्लूजन होती हैं, इन सब की डिटेल आगे मौजूद है। Plasmid, slime layer, capsule, flagella, fimbriae और स्पोर, सब के लिए जो है तफसील आगे मौजूद है। Cell wall, ये एक 10 से 25 nanometre thick made of complex polysaccharide, हमने ऊपर बात की कि पेप्टाइडोग्लाइकन की बनी होती है cell wall prokaryotes की, और bacteria एक प्रोकैरियोट है, ठीक है। म्यूकोपेप्टाइड या पेप्टाइडोग्लाइकन की बनी हुई वॉल है जो कि 10 से 25 नैनोमीटर थिक होगी, मोटी, formed by N acetyl glucosamine and N acetyl muramic acid. तो ये दो एसिड हैं जो इसकी अल्टरनेटिंग इन चेन, यानी कि एन एसिटाइल ग्लूकोसामाइन अटैच होगा मुरामिक एसिड से, वो आगे अटैच होगा दोबारा एक, अगले एक और यूनिट ऑफ ग्लूकोसामाइन से, और वो उससे अगले दोबारा एसिटाइल मुरामिक, तो अल्टरनेटिंग एक ये एक ये एक ये एक ये, इस तरह करके इसकी चेन बनी होगी, ठीक है। और इनको आप is due to cell wall of bacteria. अच्छा, alternating chain held by peptide chain, और इनके दरमियान कौन सी चेन मौजूद होंगी? पेप्टाइड्स की चेन, जो कि प्रोटीन के अमाइनो एसिड्स के दरमियान मौजूद होती हैं। Shape of cell virulence is due to cell wall of bacteria. जैसी cell wall होगी उस पर डिपेंड करता है सेल, bacterial सेल किस तरह का दिखेगा, वायरुलेंस के उसकी डिजीज कॉजिंग एबिलिटी क्या है, ठीक है, कि उसका जो वायरुलेंस, वायरुलेंस कहते हैं कि उसका डिजीज कॉजिंग एबिलिटी या डिजीज कॉजिंग जो उसका मटेरियल उसके अंदर मौजूद होता है ना, जो किसी के अंदर वो ट्रांसफर करके डिजीज कॉज करता है, वो उसकी cell wall पर डिपेंड करता है, cell wall के अंदर मौजूद होता है, ठीक है। सम एंटीबायोटिक्स बॉडीज लाइक पेनिसिलियम, और कुछ ऐसी एंटीबॉडीज हैं लाइक पेनिसिलिन है, सेफेलोस्पोरिन है, ये डायरेक्टली जो है वो cell wall को कट करती हैं, cell wall पे डैमेज करती हैं, जिसकी वजह से बैक्टीरियल डैमेज होता है और डेथ हो जाती है, ठीक है। तो ये इसीलिए इनको एंटीबॉडीज कहा जाता है और ये मेडिसिन हैं बैक्टीरियल एक्शन को खत्म करने के लिए। On the basis of chemical nature of cell wall there are two types of bacteria. Cell wall की केमिकल नेचर के मुताबिक दो तरह के bacteria होते हैं, एक होता है ग्राम पॉजिटिव, एक होता है ग्राम नेगेटिव bacteria. अच्छा, इनके अंदर लेयर्स की बात करें तो इसके अंदर ग्राम पॉजिटिव जो है वो सिंपलर वन है, ठीक है, और ग्राम नेगेटिव जो है ये थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स वन है। अब इसके अंदर एक cell wall है, एक सेल मेम्ब्रेन है, कोई पेरीप्लाज्मिक स्पेस नहीं है, ठीक है। सिंपली है ये, आप इस तरह अगर मैं इसको ड्रॉ करूं, ये cell wall आ गई, ठीक है, ये आपके नीचे आ गई, उसके नीचे सेल मेम्ब्रेन आ जाएगी, जैसे प्लांट का सेल होता है। ये सिंपल है। इसके अंदर होता है cell wall have outer layer and periplasmic space and then come cell membrane. तो जो इसके अंदर है, इसके अंदर पहले एक आपके पास बाहर वाली cell wall है, उसकी cell wall को दो हिस्सों में किया गया है, एक उसकी आउटर लेयर है, एक बीच में इस तरह खाली जगह है, पेरीप्लाज्मिक स्पेस, मतलब उसमें भरा हुआ है कुछ ना कुछ, लेकिन देन आती है सेल मेम्ब्रेन। तो इसके अंदर तीन लेयर आ गई, एक दो तीन, और इसके अंदर सिर्फ दो होती है, ठीक है। तो ये आप इसके अंदर जो है वो, अ, करते हो। तो ये दोनों के अंदर बेसिक डिफरेंस है। सेल वॉल की बात करोगे तो इसकी सेल वॉल सिंपल है, बीस से अस्सी नैनोमीटर होती है और थिक पेप्टाइडोग्लाइकन की बनी होती है। कम्प्लेक्स है, दस नैनोमीटर है, थिन पेप्टाइडोग्लाइकन। थिन क्यों है? क्योंकि तीन लेयर आ गई तो पेप्टाइडोग्लाइकन को जगह ही थोड़ी मिलेगी, ठीक है। तो वो थोड़ी लेयर पेप्टाइडोग्लाइकन की बनी होगी, बाकी पेरीप्लाज्मिक स्पेस भी है, नॉन सेल, सेल मेम्ब्रेन भी है। और इसके अंदर पेप्टाइडोग्लाइकन जो है वो थिक होता है, मोटा होता है, मोटे पेप्टाइडोग्लाइकन की जो है वो इसके अंदर लेयर मौजूद होगी। नंबर ऑफ लेयर, इसके अंदर एक ही लेयर है, no outer lipopolysaccharide layer, single layer होती है सेल वॉल की, ठीक है। इसके अंदर दो होती हैं और दो में से यानी कि एक सेल वॉल की लेयर होती है, दूसरी जो है लाइपोपॉलीसेकेराइड लेयर होती है जो कि सबसे ऊपर मौजूद होती है। उसके बाद जो है lipopolysaccharide lipid and lipid content, इसके अंदर जीरो या जीरो, क्योंकि लेयर ही नहीं है तो इसके अंदर जीरो होगा। लाइपोपॉलीसेकेराइड इसके अंदर थर्टीन है, इसके अंदर lipid and lipoprotein content zero to zero, zero to three percent होगा, इसके अंदर फिफ्टी एट परसेंट है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर एक लेयर मौजूद है लिपोपॉलीसेकेराइड की, इसके अंदर मौजूद नहीं है, तो इसमें कम होगा, इसमें ज्यादा होगा। टाइओइक एसिड इन वॉल, इसकी जो, अ, ग्राम पॉजिटिव है, इसकी टाइओइक, अ, इसकी सेल वॉल के अंदर एक एसिड मौजूद होता है जिसको कहते हैं टाइओइक एसिड, जो कि ग्राम नेगेटिव के अंदर एब्सेंट होता है। प्रोटीन कंटेंट इसके अंदर जीरो है, इसके अंदर नाइन परसेंट है। सेंसिटिव टू पेनिसिलिन, ये, अ, पेनिसिलिन जो हमने ऊपर किया कि ये, अ, बैक्टीरियल सेल वॉल को डैमेज करके जो है वो, अ, नुकसान पहुंचाती है, सेल bacteria को खत्म करती है, तो वो इसके अंदर ये इफेक्ट पेनिसिलिन जो है वो ग्राम पॉजिटिव के ज्यादा काम करती है बनिस्बत ग्राम नेगेटिव के। तो अगर disease causing agent gram positive है तो आप, अ, उस पेनिसिलिन को इस्तेमाल करके जो है वो, अ, क्योर कर सकते हो, लेकिन अगर वो ग्राम नेगेटिव है तो उस पर पेनिसिलिन का असर क्या होगा, कम होगा। डाइजेस्टेड बाय लाइसोजाइम, लाइसोजाइम्स क्या होते हैं, मैंने अभी आपको समझाया था कि इस तरह जब आप सेल बनाते हो, ठीक है, जब आपके पास सेल होता है तो सेल के अंदर जब वो इस तरह का बाहर से कोई मटेरियल आ गया तो उसके क्या बनाए जाते हैं, वैक्यूल्स बनाए जाते हैं, वैक्यूल्स, ठीक है। इन वैक्यूल्स के अंदर मैंने कहा था कि एंजाइम्स रिलीज होते हैं जो कि इनको क्या करते हैं, डाइजेस्ट करते हैं। तो जो सेल के डाइजेस्टिव एंजाइम होते हैं उनका क्या कहते हैं, लाइसोजाइम्स। वो लाइसोजाइम को रिलीज करते हैं, इन, इनके ऊपर रिलीज होता है, और जिस तरह हमारे स्टमक के अंदर गैस्ट्रिक एसिड रिलीज होकर उसको डाइजेस्ट कर देता है, इसी तरह इस वैक्यूल के अंदर जब वो रिलीज होकर सारे को क्या कर देगा, क्लियर आउट कर देगा, ठीक है। डाइजेस्टिव ये हो गया हमारा। आगे स्टेन है तो ये एक सेफ्रानिन स्टेन होता है। अगर जब स्टेनिंग करते हैं, स्टेनिंग बेसिकली क्या होता है, जब माइक्रोस्कोप के अंदर हमने bacteria को देखना होता है ना तो स्लाइड के ऊपर रंग दिया जाता है, रेड कलर का या सम काइंड ऑफ जिस भी तरह का होता है वो, अ, मतलब एक रंग जब तक नहीं ना आता तब तक आप माइक्रोस्कोप में उनको ऑब्जर्व नहीं कर सकते, ठीक है। वो एक जैसे लगते हैं, क्यों? क्योंकि वाटर और bacteria का जो रिफ्रैक्टिव इंडेक्स है वो एक जैसा ही है। तो वो अगर पानी आप, क्योंकि पानी लाजिम है स्लाइड बनाने के लिए, हल्का सा रखना पड़ता है ड्रॉप ऑफ, तो जब आप उसको चेक करते हो तो वो मिक्सअप हो जाता है, आपको नजर नहीं आते। तो इसलिए कुछ स्टेनिंग की जाती है, ठीक है। तो ये जो है पॉजिटिव जो है सेफ्रानिन को रिटेन करता है और पिंक कलर शो कर देता है, क्योंकि सेफ्रानिन की वजह से इसको पिंक कलर आता है। ये जो है क्रिस्टल वायलेट को रिटेन करती है इसकी सेल वॉल, ठीक है, वो इसको नहीं करेगी। तो इसलिए अब इसका क्या सिनेरियो होता है कि देखो आप जिस रंग को, जो रंग आपकी बॉडी पे चढ़ गया वही आप, आपकी बॉडी का कलर होगा ना, जो नहीं चढ़ा वो उतर गया, ठीक है, तो वो फिर आपकी कलर, कलर नहीं होगा। तो पहले सेफ्रानिन लगाया जाता है, ठीक है, सेफ्रानिन जब लगाया जाता है तो जो तो उसको एक्सेप्ट कर ले वो हो जाता है रेड कलर का, ठीक है, उसके बाद उसको धोया जाता है, तो रंग धोने से ये नहीं उतरता, वो हमेशा के लिए क्या हो जाते हैं, रेड हो जाते हैं। उसके बाद क्या किया जाता है, क्रिस्टल वायलेट लगाया जाता है। अब जो धुल गए थे, पहले से धुल गए थे, ठीक है, उनके ऊपर कोई कलर नहीं है, तो उनके ऊपर जब वायलेट कलर लगाया जाता है तो बाकी जो जितने भी रह गए थे इन ये तो फिल हो गए कलर से, तो बाकी जितने भी नेगेटिव बचे होंगे वो सारे के सारे क्या कर लेंगे, अपना ब्लू कलर लेके आ जाएंगे, ठीक है। तो ये आगे स्ट्रक्चरिंग आ गई इसकी। ये आपके पास है ग्राम पॉजिटिव सेल वॉल है, देखो दो लेयर है, एक सिंपल सेल वॉल है, नीचे plasma membrane है, ठीक है। और इसके अंदर जो है वो ग्राम नेगेटिव के अंदर अगर आप देखते हो तो इसके अंदर वो क्या कहते हैं कि आपके पास ये पेप्टाइडोग्लाइकन प्रोटीन बाहर लाइपोपॉलीसेकेराइड की एक अलग लेयर, आउटर मेम्ब्रेन है, पेरीप्लाज्मिक स्पेस है एंड then plasma membrane है। आउटर मेम्ब्रेन के ऊपर लिपोपॉलीसेकेराइड की स्पेसिंग एक और लेयर भी है, ठीक है। तो इसके अंदर एक दो तीन, तीन लेयर आ गई, इसलिए इसके अंदर पेप्टाइडोग्लाइकन क्या है, कम है, ठीक है, उसके अंदर पेप्टाइडोग्लाइकन ज्यादा था, सही हो गया। So that was difference between gram positive and gram negative. इनकी स्टेनिंग के अंदर मजीद इनके डिफरेंसेस को हम कवर करेंगे। नेक्स्ट है आपके सेल मेम्ब्रेन, राइबोसोम है, इंट्रान्यूक्लियर न्यूक्लियस, प्लाज्मिड, ये हम जो है वो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इसको करेंगे। नेक्स्ट लेक्चर जो है वो हमारा कर, कर लेंगे हम तकरीबन सेल मेम्ब्रेन को, राइबोसोम, मीजोसोम, ये सारी करके यहाँ तक हम कर लेंगे, ये फिम्ब्रिया, स्पोर्स, bacteria, यहाँ तक टैक्सोनॉमी और ये, ये सेल मेम्ब्रेन कर लेते हैं, ठीक है। तो बाकी फिर हम बाद में कर लेंगे। सेल मेम्ब्रेन ये, ये, ये वाला पोर्शन कर लेते हैं। It is a thin layer of five to ten nanometer in separate cell wall from cytoplasm. अभी हमने देखा कि ये सेल वॉल थी, ये plasma membrane है जिसको आप ये सेल मेम्ब्रेन भी कहते हो, और उसके बाद cytoplasm आ जाता है। तो plasma membrane दोनों के अंदर क्या है, सेम है, सिर्फ सेल वॉल का डिफरेंस आ रहा था। कंपोज ऑफ लाइपोप्रोटीन की बनी होगी जिसके अंदर तमाम छोटे छोटे थोड़ा सा अमाउंट है कार्बोहाइड्रेट की भी मौजूद होती है, ठीक है। थोड़ा सा इसके अंदर जो है वो इसके अंदर ये कार्बोहाइड्रेट की भी मौजूद होते हैं, और मेनली ये किस चीज़ की बनी होती है, लाइपोप्रोटीन की, यानी कि लिपिड्स और प्रोटीन की बनी होती है, और कुछ कुछ जो है इसके अंदर कार्बोहाइड्रेट्स भी मौजूद होते हैं। सिलेक्टिवली परमिएबल सेल मेम्ब्रेन जो है ये हर चीज को अलाउ नहीं करती अपने अंदर इंसर्ट करने की। Cell membrane act as semi permeable membrane and control the inflow and outflow of metabolites. जो भी चीज सेल के अंदर आएगी, जो भी बाहर जाएगी, उसने क्रॉस करना है सेल मेम्ब्रेन को, और सेल मेम्ब्रेन हर चीज को अलाउ नहीं करती कि वो इंटर कर जाए या एग्जिट हो जाए, ठीक है। उसके लिए जो है वो मैकेनिज्म है। पैसिव ट्रांसपोर्ट ये होता है many molecule move into the cell, many का लफ्ज याद रखो, molecule move into the cell by protein channel by simple diffusion. बहुत सारे मॉलिक्यूल सिंपली सेल के अंदर किस तरह इंटर होते हैं, क्योंकि उनका बाहर लेवल ज्यादा होता है, अंदर कम होता है, तो वो अंदर फ्लो आउट हो जाते हैं, जिस तरह हायर टंकी से लोअर टंकी की तरफ चीजें जो है वो जाती हैं, सही है। उसके बाद जो एक्टिव ट्रांसपोर्ट है, सम नीड स्पेशल कैरियर और एनर्जी। कुछ ऐसे होते हैं जो अगेंस्ट ग्रेडियंट जाते हैं, जैसे आपको अगर पानी टंकी में चढ़ाना हो तो पानी ऊपर जाना है, ऊपर जाने के लिए आपको मोटर देनी पड़ती है, मोटर के लिए बिजली चाहिए। तो इसी तरह जब सेल के अंदर बाहर कम है, अंदर जो है वो किसी चीज का लेवल ज्यादा है और आपने बाहर से अंदर मजीद चीज को भेजना है, तो उसके लिए फिर आपको एक्टिव ट्रांसपोर्ट करनी पड़ती है, जिसके अंदर पंप्स इस्तेमाल होते हैं और वो पंप्स जो है वो उठा उठा के चीज को अंदर भेजते हैं और एटीपी को इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। इसको आप कहते हो एक्टिव ट्रांसपोर्ट। उसके अलावा राइबोसोम मौजूद होते हैं इसके अंदर, जो कि प्रोटीन सिंथेसिस के अंदर उनका रोल है। मीजोसोम जो है multi laminated structure form by invagination of plasma membrane. जो बाहर से plasma membrane की एक लेयर है, जो इस तरह करके आपके पास लेयर है, ये क्या करती है, ये इन, इन इस तरह इन्वेजिनेट करती है और अंदर आके एक स्ट्रक्चर बना लेती है, जो मैंने आगे समझाया, ठीक है। Principal site for respiratory enzyme, और इस, इस तरह ये जो इसके अंदर स्ट्रक्चर बन गया ना, ये वाला जो स्ट्रक्चर है, बेशक इसके अंदर वेस्ट नहीं है, सिंपल plasma membrane अंदर आके अपना एक स्ट्रक्चर बना गया, इसको आप मेसोसोम कहते हो। और इसके अंदर जो है बहुत सारे रेस्पिरेटरी एंजाइम्स मौजूद होते हैं, ठीक है। Coordinate nuclear and cytoplasmic division during binary fission, और जब डिवीजन होनी होती है तो cytoplasm ने भी डिवाइड होना होता है और जो सेंटर में न्यूक्लियस पड़ा है इसने भी डिवाइड होना होता है। तो ये जो मीजोसोम है ये कोऑर्डिनेट करती है cytoplasm और न्यूक्लियस के दरमियान कि वो प्रोसेस इतना हो गया, तुमने इतना डिवाइड होना है, तो एक रिलेशन बना दिया ताकि दोनों एट अ टाइम काम हो, ठीक है। और जो मीजोसोम्स हैं ये ज्यादा प्रोमिनेंट होते हैं ग्राम पॉजिटिव bacteria के अंदर, ग्राम नेगेटिव के अंदर ये कम, अ, जो है ना वो होते हैं, ठीक है, अ, अ, अवेलेबल, अ, मतलब visible. Intracytoplasmic inclusion, reserve of energy, intracytoplasmic inclusion होता है कि cytoplasm के अंदर और बहुत सारी जो है ना वो छोटे छोटे बबल्स टाइप समझ लो, ठीक है, और एक जिस तरह एक गुब्बारे समझ लो छोटे छोटे फिर रहे हैं। Reserve of energy and phosphate for cell metabolism, और इनके अंदर क्या होता है एनर्जी और फॉस्फेट, इनके मेसोसोम्स के अंदर जो है वो रेस्पिरेटरी एंजाइम से इनके अंदर एनर्जी और फॉस्फेट के क्या होंगे, रिजर्व होंगे। Metachromatic granules in diphtheria bacilli, जैसा कि मेटाक्रोमेटिक, अ, क्रोमेटिक ग्रेन्यूल्स होते हैं, ग्रेन्यूल दानेदार स्ट्रक्चर सेल के अंदर मौजूद होंगे, डिप्थीरिया बैसिलाई के अंदर होते हैं, जो कि इसको कलर देते हैं। क्रोमेटिक का मतलब होता है कलर, ग्रेन्यूल्स का मतलब दानेदार, मतलब बबल्स, ठीक है। तो ऐसे बबल्स जिनके अंदर जो है वो कलर होता है, तो इसकी वजह से डिप्थीरिया बैसिलाई को एक स्पेशल कलर मिलता है। न्यूक्लियस, इसके अंदर कोई न्यूक्लियोलस नहीं होता, कोई न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होती, डीएनए सिंगल है, हैप्लॉइड है और सर्कुलर डबल स्ट्रैंडेड होता है, ठीक है। सिंगल डीएनए, एक ही डीएनए होगा, सर्कुलर होगा या और डबल स्ट्रैंडेड होगा और हैप्लॉइड होगा, ठीक है। एडिशनल organelles हम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर कर लेंगे, यहाँ bacteria taxonomy क्लासिफिकेशन तक और स्टेनिंग ऑफ bacteria का जो, अ, प्रोसेस है ये हम, अ, थर्ड लेक्चर के अंदर कर लेंगे। That was all for today. If you have any question you can ask on in the comment box और, uh, in the WhatsApp group. Thank you so much for being with me. अल्लाह हाफिज़।